Hello friends, welcome to S two study circle. कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग बात करेंगे ऐसे क्वेश्चंस के बारे में जो RO ARO परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और हम लोग एक प्रश्नोत्तर श्रृंखला इस चीज को कवर करने के लिए स्टार्ट कर रहे हैं, जिसका पार्ट वन आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और एक चीज आप लोग जान लीजिएगा, ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो इस टाइप के क्वेश्चंस या यही सारे क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, बट कुछ ना कुछ ऐसे रीजंस हो जाते हैं या फिर रिवीजन की कमी हो जाती है जिसकी वजह से हम यही क्वेश्चंस नहीं कर पाते हैं वहां पे जाके। तो ध्यान दीजिएगा, इन क्वेश्चंस को ए वन बाई वन कीजिएगा। इससे रिलेटेड जो भी मैं आंसर्स बता रहा हूँ और उसका डिस्कशन बता रहा हूँ उसको भी ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन ही नहीं, क्वेश्चन में लिखा हुआ एक एक पॉइंट या क्वेश्चन में किया हुआ एक एक डिस्कशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जरूरी नहीं क्वेश्चन आए, क्वेश्चन से क्वेश्चन का किसी भी ऑप्शन को लेके वो क्वेश्चन बना सकते हैं। सो, हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मौलिक अधिकारों के संबंध में सत्य है? इन्हें कानून की साधारण प्रक्रिया से राज्य विधायिका द्वारा बदला जा सकता है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आता है मौलिक अधिकार से संबंधित, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन भी गलत है और ये साधारण कानूनों द्वारा इनका क्रियान्वयन भी नहीं होता, इसके लिए पर्टिकुलर एक कानून बनाया जाता है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आंसर बी हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन हम लोग देखते हैं, फ्रांसीसी क्रांति के नारे स्वतंत्रता, समानता और डैश ने पूरी दुनिया को प्रेरित किया था। तो क्या होगा इसका आंसर? होगा भाईचारा, ठीक है, स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा ना, हमारे प्रेम्बल में भी लिखा हुआ है और ये आधार है, ये फ्रांसीसी क्रांति के नारे से हम लोगों ने लिया है अपने कॉन्स्टिट्यूशन में। ने सन 1904 में भारतीय विश्वविद्यालयों पर कड़े नियंत्रण लागू करते हुए भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया। किसने किया? तो ये लॉर्ड कर्जन ने किया, गवर्नर जनरल। ये रहा था 1899 से लेकर 1905 तक गवर्नर जनरल रहा था भारत का। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के पद पर नियुक्ति के लिए एक वकील के पेशेवर अभ्यास, कितना प्रैक्टिस होनी चाहिए कम से कम, जब वो अगर वो न्यायाधीश के पद पर जाना चाहता है उच्च न्यायालय में, तो यहाँ पे आंसर होगा दस वर्ष। इसमें से किन किस राज्य में लोकसभा में सर्वाधिक सीटें थी? ठीक है, 2014 में। वैसे सर्वाधिक सीटें जो 19 में भी हुए थे तो उसको भी हम कवर कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश, 80 सीट्स हैं यहाँ पे लोकसभा की, ठीक है, और ये सबसे बड़ा स्टेट है। अच्छा, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955, इसी को कहते हैं एसेंशियल कमोडिटी एक्ट। तो यहाँ पे एक, एक चीज देख लीजिएगा कि इसमें कौन कौन सी कमोडिटीज आती हैं। इसमें सात कमोडिटीज हैं। सेवन कमोडिटीज में पहली है ड्रग्स, दूसरी है फर्टिलाइजर्स, तीसरी कमोडिटी है सीड्स, सीड्स कैसे? जूट। चौथी कमोडिटी है यहाँ पर फ़ूड स्टफ़, खाने पीने से संबंधित चीज़ें, ठीक है। चार हो गई। पांचवी कमोडिटी है यहाँ, ठीक है, और सातवीं एक बार हम लोग और देख लेते हैं, ये पेट्रोलियम उत्पाद हैं, ठीक है। तो आवश्यक वस्तु अधिनियम में ये सात कमोडिटीज आती हैं, इसके अलावा कोई भी कमोडिटी होगी वो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में नहीं आती। अच्छा, इसमें इंक्लूड कौन करता है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में? वो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। तो इसमें ऑप्शन देख लीजिए, दवा आती है बिल्कुल, पेट्रोलियम आता है, उर्वरक आता है, खाद्य पदार्थ आते हैं, बट मशीनरी नहीं आती है ना, तो ये ऑप्शन हो जाएगा नहीं, इसमें पूछा है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान के किस संशोधन द्वारा ग्रामीण स्थानीय शासन को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तिहत्तरवां संशोधन 1992 में। अच्छा, तिहत्तरवां हम लोगों ने देख लिया, तो चौहत्तरवां संशोधन भी हुआ था, और ये किससे संबंधित था? जो म्यूनिसिपालिटीज जो होती है ना, उनको संवैधानिक दर्जा मिला था, नगर पालिका जिसको बोलते हैं। इसके अनुसार पार्ट नाइन, और ये म्यूनिसिपालिटीज किसमें आती हैं? पार्ट नाइन ए में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। कोई भी धन प्रस्ताव निम्न में से किसकी स्वीकृति के बिना लोकसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता? इसका आंसर बहुत सिंपल है, लोकसभा अध्यक्ष। कौन सा प्रस्ताव 1946 में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो रखा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, उसमें से आ, कौन सा प्रस्ताव, कौन सा ऑप्शन नहीं था उस प्रस्ताव में? तो देखिए यहाँ पे कॉमन सेंस जरूरी नहीं कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आप पढ़ ही लीजिए, क्योंकि हमने हमेशा ही सुरक्षा प्रदान करने का वादा किया, चाहे माइनॉरिटीज हो या फिर अल्पसंख्यक हो, चाहे वो एस सी एस टी हो। तो यहाँ पे अगर नहीं की बात आएगी तो यहाँ पे ये ऑप्शन कॉमन सेंस के बेसिस पे रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो, तो कौन सा भाग नहीं था? ए, ठीक है, बाकी सारी चीजें थी उसमें। भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां, रेसिडुअल पावर्स जिसको बोलते हैं ना, किसको मिली हैं? केंद्र को। 2003 में बानवेवा संशोधन हुआ था, जो आठवीं अनुसूची है, आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? भारतीय भाषाओं से, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ही नहीं करना है केवल, क्वेश्चन के एक एक वर्ड को, एक एक ऑप्शन को अभी अच्छे से करना है, क्योंकि यहाँ पे एग्जाम नहीं हो रहा है, यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। आठवीं अनुसूची में किन भारतीय भाषाओं को सम्मिलित किया गया है? बोडो, मैथिली और संथाली। इसके साथ साथ एक और भाषा इसमें ऐड की गई है जिसको बोलते हैं डोगरी, ठीक है।
डोगरी। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा? उच्च न्यायालय में भी की जाती है और उच्चतम न्यायालय में भी की जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों। निम्न में से कौन सा भारतीय संविधान के अनुसार सही सुमेलित नहीं है? देखो पंचायतें बिल्कुल सही है, अभी हम लोग बात कर ही चुके हैं कि भाग नौ में ही आती हैं, नगर पालिका भाग नौ का काम में आती है, बिल्कुल सही बात है, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, सहकारी समितियाँ भाग नाइन का खा में आती है, ठीक है, ये भी सही है, बट अधिकरण यहाँ पे ये भाग गलत है। अधिकरण किसमें आते हैं? भाग फोर्टीन ए में, चौदह ए में। और आर्टिकल इसके लिए कौन से संबंधित हैं? तीन सौ तेईस ए, तीन सौ तेईस बी। अच्छा, एक चीज और देख लीजिएगा कि सहकारी समितियाँ जो भाग नाइन का खा भी हम लोग बात कर रहे थे, तो ये कब ऐड किया गया था? Ninety seventh, ninety seventh amendment act two thousand eleven में, टू थाउजेंड इलेवन में। बाकी ये हम लोग दोनों ऑप्शंस के बारे में पहले ही देख चुके हैं पिछले क्वेश्चन में। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? इसमें यहाँ पे मौलिक अधिकार दिए गए हैं और यहाँ पे अनुच्छेद दिए गए हैं। देखो, अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद सत्रह बिल्कुल सही है। गिरफ्तारी और निरोध के विरुद्ध संरक्षण, ये वैसे शायद अनुच्छेद तेईस नहीं है, ये अनुच्छेद बाईस है। धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस में आती है, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण उनतीस में आता है, बिल्कुल सही। तो ये यहाँ पे ये सुमेलित नहीं है, ये अनुच्छेद बाईस होगा। भारत में राज्यसभा के लिए बारह सदस्यों का मनोनयन कौन करता है? ये मनोनयन कौन करता है राज्यसभा के लिए? राष्ट्रपति। किस संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा का विषय राज्य सूची से समवर्ती सूची को स्थानांतरित कर दिया गया है? ऐसा हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है। तो जो बयालीसवां संविधान संशोधन था, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोला जाता है इसी को, क्योंकि इसमें बहुत सारे संविधान में संशोधन किए गए थे। अच्छा, इसमें एक चीज और देख लीजिए कि शिक्षा के साथ साथ और कौन कौन से विषयों को समवर्ती सूची में डाला गया था इसी संशोधन में। तो एक तो शिक्षा हम लोगों ने देख लिया, पहला एजुकेशन हुआ, दूसरा हो गया कौन सा, एनिमल्स वेलफेयर जो हो गया, तीसरा वेट से रिलेटेड चीजें भी अब समवर्ती सूची में आएँगी, चौथा फॉरेस्ट। पांचवा यहाँ पे आता है जस्टिस से रिलेटेड जो भी मैनेजमेंट है, ठीक है ना। एक्सेप्ट, यहाँ पे एक्सेप्शन है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा कि पूरा जस्टिस सिस्टम नहीं, सुप्रीम कोर्ट अलग रहेगा, बट बाकी चीजें समवर्ती सूची में रहेंगी। यहाँ पे सेंट्रल स्टेट दोनों ही काम कर सकते हैं इन टॉपिक्स पे या इन भागों पे, ठीक है। अच्छा, निम्नलिखित राज्यों में कहाँ विधान परिषद नहीं है, ठीक है। तो पहले तो आप एक चीज ये देख लीजिएगा कहाँ कहाँ विधान परिषद है। आंध्र प्रदेश, ठीक है, दूसरा स्टेट है कर्नाटका, तीसरा स्टेट है तेलंगाना, चौथा स्टेट है महाराष्ट्र, पांचवा स्टेट है बिहार और छठवां स्टेट है कौन सा, यूपी, उत्तर प्रदेश। इतने ही स्टेट्स में इस समय टोटल मिला के छह स्टेट्स हैं जहां पे विधान परिषद है। अब इसमें से देख लीजिएगा किसमें है, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश यहाँ पे है, बट विधान परिषद कहाँ नहीं है, उत्तराखंड में नहीं है। चलो, जनहित याचिका का अवधारणा का प्रादुर्भाव का किस देश से हुआ है, यूनाइटेड किंगडम से। भारत में सबसे पहले पीआईएल की जो अवधारणा लाएगी, जनहित याचिका जिसको बोलते हैं, वो कब लाएगी, 1980s के टाइम पे। दो बड़े जस्टिस हुआ करते थे, ठीक है ना, बड़े उनको बड़ा ह्यूमन वेलफेयर या लोगों को ले चीजें आजाद करने का बड़ा शौक था, तो उन्होंने पीआईएल अपने यहाँ पे भी इंट्रोड्यूस किया, भारत में भी इंट्रोड्यूस किया। और उन महान हस्तियों का नाम क्या था, जस्टिस पीएन भगवती, ठीक है, और justice V R Krishna Iyer, ठीक है, वी आर कृष्ण नायर, ठीक, ये ध्यान रखिएगा, बिल्कुल यहां से क्वेश्चन उठ सकता है। चलो, भारत का संविधान भारत को घोषित करता है, क्या घोषित करता है, राज्यों का एक समूह। हम लोग फेडरल फेडरल पढ़ते रहते हैं, बट ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ फेडरेशन सिस्टम की बात नहीं है, ठीक है ना, यहाँ यूनियन ऑफ स्टेट्स बोला गया है, ठीक है, यूनियन ऑफ स्टेट्स। और ये कैसा स्टेट्स है, ठीक है, अनडिस्ट्रक्टिबल यूनियन ऑफ स्टेट्स, ठीक है ना, जहां पे स्टेट्स अपनी मर्जी से अलग नहीं हो सकते यूनियन से। जैसे अ, अमेरिका में है, अमेरिका में क्या है कि स्टेट ने मिल के यूनियन बनाया, बट यहाँ पे यूनियन ने स्टेट्स बनाए हैं, ठीक है, और उन्हीं के पास पूरे पावर भी है। कोई भी स्टेट अगर नया बनाना है तो यूनियन ही बनाएगा हमेशा, वो हम सब लोग देख चुके हैं और हम लोग अक्सर देखते रहते हैं, जैसे अभी तेलंगाना का बाइफर्केशन हुआ या बाकी सारे स्टेट्स बने, ठीक है। तो चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को, प्लीज प्लीज।
भारत के राष्ट्रपति चुनाव संबंधी विवाद का निपटारा कौन करता है? कौन करता है? ठीक है, कोई भी चुनाव राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति संबंधित हो तो वो कौन करेगा? सर्वोच्च न्यायालय, मतलब माननीय सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। संसदीय सरकार जिस सिद्धांत पर कार्य करती है, देखो हम लोग बहुत बार देखते हैं हम लोग कि शक्तियों के विभाजन हम लोग कई बार देखते हैं पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में, बट यहाँ पे ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, ये बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, कई बार हम लोग गलत करके आए। इसका आंसर होगा विधायिका एवं कार्यपालिका में घनिष्ठ संबंध, जो कि हम लोग देखते हैं, ठीक है ना, कि जो कार्यपालिका के मेंबर्स होते हैं वो विधायिका के मेंबर्स भी होते हैं, और यही संसदीय सरकार की सबसे बड़ी क्वालिटी है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला लोकपाल बिल भारत की संसद में प्रस्तुत किया गया, कब प्रस्तुत किया गया? 1968 में। और जो इस समय हमारा लोकपाल एक्ट है वो कब आया? 2003 में, ठीक है, लोकपाल एक्ट 2003 में। और ये किस चीज को लागू करता है? ये लागू करता है PCA, prevention of corruption act 1988 को। भारत के संसद में शून्यकाल शुरू होता है, कब शुरू होता है? दोपहर 12 बजे। अगले क्वेश्चन में, भारत का संविधान का कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है? दूसरा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि दूसरा भाग नागरिकता से संबंधित है। तीसरा भाग किससे संबंधित है? ठीक है, तो तीसरा भाग संबंधित है भैया फंडामेंटल राइट्स से। चौथा भाग किससे संबंधित है? चौथा भाग संबंधित है भैया डीपीएसपी से। किससे? डीपीएसपी से। और पांचवा भाग किससे संबंधित है भैया? पांचवा भाग संबंधित है यूनियन गवर्नमेंट और उसके जो भी पार्ट्स हैं उससे, है ना। तो यहाँ पे यूनियन गवर्नमेंट की बात आ जाएगी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। बजट का मुख्य उद्देश्य क्या है? जवाबदेही सुनिश्चित करता है, बिल्कुल। प्रबंधन के शासन साधन के रूप में कार्य भी करता है, आर्थिक विश्लेषण हेतु सुविधा देता है, उपर्युक्त सभी। तिरानवेवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? अब ये ध्यान रखिएगा, तिरानवेवां संविधान संशोधन ये काफी इसमें डिस्प्यूट भी हुआ था, ठीक है, तो इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि एक बार इसमें रिलेशन है इसका कि सुप्रीम कोर्ट भी इसमें इन्वॉल्व था, ठीक है, तो इसलिए पार्लियामेंट ने फिर से तिरानवेवां संविधान संशोधन किया था, जिससे ओबीसी को आरक्षण शिक्षण संस्थानों में दिया जा सके, ठीक है। भारत में केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं?
आठ। कौन कौन से? देख लीजिए एक बार। सबसे पहले तो हम लोग वो देखते हैं जो एकदम लेटेस्ट बना है, जिसको बोलेंगे लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर। चौथा, दादरा एंड नगर हवेली, ये हम लोग जानते हैं, ठीक है, हवेली। पांचवा कौन सा है? बताइए बताइए भाई। दमन दीव। छठवां कौन सा है? पुदुचेरी। सातवां कौन सा है? अंडमान एंड निकोबार, ठीक है, ये सारे हैं, ठीक है, इनको याद रखिएगा। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य की विधानमंडल द्विसदनीय है? कहाँ, किस राज्य में दो दो सदनों का विधानमंडल है? ठीक है, तो अभी हम लोग पहले भी हम लोग देख चुके हैं। देखो दोबारा ये क्वेश्चन फिर से आ रहा है, बस टर्म्स इसके चेंज हो गए। उसमें लिखा था कि विधान परिषद कहाँ नहीं है, यहाँ पे लिखा है विधान मंडल द्विसदनीय है, किसमें किसमें, ठीक है। तो ये हम लोग देख चुके हैं पहले ही। तो बिहार में है, बिल्कुल है। त्रिपुरा, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल उसमें नहीं इंक्लूड होते हैं। पिछले वाला क्वेश्चन आप लोग एक बार फिर से देख लीजिएगा। भारत के राजनीतिक दलों को मान्यता दी जाती है, कौन देता है? भारत का निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ठीक है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी भी है, 323, ठीक है ना, आर्टिकल है इसमें। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कौन होती है? जिनको संविधान खुद संरक्षण देता है, ठीक है ना, जिसमें कुछ भी चेंजेस करने के लिए आपको संविधान में परिवर्तन करने पड़ेंगे, वो सारी की सारी चीजें कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है। जैसे साधारण कानून के द्वारा उनमें चेंजेस नहीं किए जाते हैं। और भी कौन कौन सी बॉडीज हैं, तो इसको भी देख लीजिए एक बार। पब्लिक सर्विस कमीशन जितने होते हैं, चाहे वो यूपीएससी हो या फिर स्टेट पीएससी हो, ठीक है ना, वो सब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज होती हैं। और वो किसके अंडर में, किस अंडर आर्टिकल में आती हैं? वो आर्टिकल में आती हैं 315 से लेकर 323, ठीक है। ये आर्टिकल्स कई बार पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में जो नेशनल कमीशंस हैं वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं। अभी हाल में ही एक कमीशन को दर्जा भी दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का। तो जैसे यहाँ पे हम लोग एक बार ये देख लेते हैं, एससी, पहले एससी एसटी एक ही हुआ करता था, बट अब एससी तीन सौ अड़तीस आर्टिकल में आता है, ठीक है। एसटी के लिए जो constitu national commission of ST है वो किसमें, किस अंडर में आर्टिकल में आता है? वो आता है थ्री थर्टी एट ए, ठीक है। अच्छा, नेशनल कमीशन की तो बात हो गई। इसके बाद नेशनल कमीशन एक और भी है जो ओबीसी के लिए बनाया गया, बैकवर्ड क्लासेस के लिए, ठीक है। और ये कब बनाया गया है? 2018 में। 2018 में बनाया गया है इसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू। और ये इसका आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल 33 बी। तो national commission of SC ST की बात होगी, नेशनल कमीशन ऑफ बैकवर्ड की बात होगी, national commission of जो भी एस सी एस सी थे उनकी बात हो गई। इसके बारे में हम लोग एक बार एक बार और देख लेते हैं। इसके बाद अटॉर्नी जनरल भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है, ये ध्यान रखिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन बन चुके हैं, ठीक है। और ये अटॉर्नी जनरल को या एडवोकेट जनरल को, ठीक है, इन दोनों को ही पार्लियामेंट की किसी भी समिति में और पार्लियामेंट में बैठने का अधिकार होता है, हालाँकि वोट देने का अधिकार नहीं होता। ये क्वेश्चन बन चुके हैं, ठीक है। तो ये एक बार ये ध्यान रखिएगा, ये सारे के सारे ये दोनों ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, ठीक है। और ये आर्टिकल किसमें आती है? सेवेंटी में। और ये आर्टिकल किसमें आती है? एडवोकेट जनरल, एडवोकेट जनरल आता है 165 में, ठीक है। इसके अलावा एक और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको बोलते हैं special officer for linguistic minorities, ठीक है। तो linguistic minorities officer article 350 B, ठीक है। इसके अलावा एक और भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको हमें देख लेना चाहिए, जिसको बोलते हैं फाइनेंस कमीशन। कई बार ये एग्जाम में भी आता है और हम न्यूज़ में भी रहता है, ठीक है। तो इसको एक बार ध्यान रखिएगा। फाइनेंस कमीशन किस अंडर आर्टिकल आता है? आर्टिकल 280। ये सारे के सारे याद रखिएगा बॉडीज को, हो सके तो इनको अलग लिख लीजिएगा। चलिए, भारत में सूचना का अधिकार किस वर्ष में पारित किया गया? हम सब लोग जानते हैं आरटीआई एक्ट 2005 में पारित किया गया है। भारतीय संघ किस देश के संघ के समान है? ठीक है, भारतीय संघ कनाडा के संघ के समान है, जहां पे फेडरल सिस्टम तो है बट एक स्ट्रॉन्ग यूनियन भी है, federal with union, strong union. अगला क्वेश्चन, भारत का निर्वाचन आयोग, अभी हम लोग बात ही कर रहे थे, ये एक संवैधानिक संस्था है, ठीक है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा कौन सी है? सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिक भाषा हिंदी नहीं है, न ही अठारह भाषाएँ हैं, ये भाषा है अंग्रेजी। सर्वोच्च न्यायालय के किसी भी सुनवाई में अंग्रेजी का ही उपयोग होगा। वो जितने भी अपने डॉक्यूमेंट्स निकालेगी वो अंग्रेजी में ही निकालेगी, या जो भी पत्राचार करेगी वो अंग्रेजी में ही करेगी। अगर आपको इवन पीआईएल भी डालना है सुप्रीम कोर्ट में जाके तो वो भी अंग्रेजी में ही डालना पड़ेगा। अगर हिंदी में डालते हैं कोई भी केस को तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, लोकसभा का प्रोटेम अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। प्रोटेम अध्यक्ष कौन होता है? जो नई लोकसभा बनती है, ठीक है, उसका जो कार्यकारी अध्यक्ष कुछ दिनों के लिए बनाया जाता है कि कम से कम वो लोकसभा चल सके और उसके बाद फिर वो नया अध्यक्ष, जो भी नए सांसद हैं, वो अपना चुन सकें। ठीक है तो वो एक प्रोटेम मतलब एक टेम्परेरी अध्यक्ष बनाया जाता है, वो बनाता है कौन? भारत का राष्ट्रपति। अच्छा भारत के संविधान के अनुच्छेद सत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन राष्ट्रपति होगा? ये होंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। ठीक है तो ये था हमारा R O A R O special. आप हमें टेलीग्राम चैनल पे भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी। आप हमें Instagram चैनल पे भी फॉलो कर सकते हैं। और प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.